जिसका हमें इंतजार था वो घड़ी भाई आ गई। फाइनली Nothing Phone 1 के लिए Nothing OS 2.0.2 आ चुका है और ये काफ़ी सारी चीज़ें लेके आता है, चेंजिंग, ऑप्टिमाइजेशन, परफॉर्मेंस, स्टेबिलिटी वगैरह, क्योंकि ये जो OS है ये एक स्टेबल ऑफिशियल अपडेट है, कोई बीटा नहीं है, बीटा खत्म हो चुका है। और यहाँ पे मैंने इसका पूरा टेस्टिंग कर लिया और मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या कुछ नया ऐड करा गया है और ये रियली में काफ़ी इंटरेस्टिंग है और कितना इसमें सिमिलरिटी आपको देखने को मिलता है Nothing Phone 2 से, वो चीज़ें पता चलेगी और कुछ कुछ चीज़ें आपको मिसिंग भी देखने को मिलता है जो कि स्पेशली Nothing Phone 2 के लिए बनाया गया है। बट इसका जो ऑप्टिमाइजेशन है और जो स्मूथनेस है वो रियली में नेक्स्ट लेवल का है और आपको ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आ सकता है। और मैं यहाँ पे ये कह सकता हूँ कि अब तक के जितने भी एंड्रॉयड OS है ना, उनसे ये वन ऑफ द बेस्ट हो जाता है ऑप्टिमाइजेशन की वजह से और अपने यूजफुल features की वजह से, क्योंकि Nothing Phone 1 में बहुत कम features थे और बहुत सारी चीज़ें ऐड होनी बाकी थी और वो सब चीज़ों को ये फुलफिल कर देता है और एक काफ़ी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज भी किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को, चेकआउट करते हैं कि इस Nothing Phone 1 में Nothing OS 2.0 किस तरीके से काम करता है और क्या-क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करेगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो मिल सके। सबसे पहले जैसे आप इसे अपडेट करोगे, सबसे पहले चीज़ नोटिस करोगे फ़ोन को स्टार्ट करने के बाद वो है इसका एनिमेशन। पहले आपको एक सिंगल लाइन देखने को मिलता था बूट एनिमेशन का, वहीं पे अब इस पे डॉट डॉट आपको देखने को मिलता है। और Nothing OS 2.0 के अंदर डॉट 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 को कुछ ज़्यादा ही यूज़ किया गया है, जो कि आपको बहुत जगह पे जो नोटिस होगा, जो कि पहले Nothing OS 1 में कुछ कम जगह पे देखने को मिलता था। तो यहाँ पे जैसे ये ऑन होता है, आप देखो यहाँ पे क्लॉक जो है आपको डॉट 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 में देखने को मिल रहा है। और जब भी मैं इसे अनलॉक करूंगा तो अनलॉकिंग के टाइम पे जो कीपैड आते हैं यहाँ पे पासवर्ड वाले, इसके जो UI में चेंजिंग आपको दिखाई देता है। प्लस मैं जब भी मैं यहाँ पे नंबर टाइप करूँगा तो जो नंबर शो होता है उसमें भी आपको डॉट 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 देखने को मिलता है, जो कि ये भी चेंज यहाँ पे जो आ चुका है। और जैसे ये ऑन होता है, यहाँ पे आप देखो कि मैंने Nothing OS 2.0 का पूरा सेटअप कर रखा है, जहाँ पे सिंगल क्लिक पे ये डार्क मोड पे चला जाता है और पूरा एक बेहतरीन सा लुक देता है, जो कि काफ़ी सही लगा मुझे। साथ साथ यहाँ पे फिर से सिंगल क्लिक पे ये वाइट हो जाता है। सिंगल क्लिक पे मैं यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क को ऑन कर सकता हूँ, सिंगल क्लिक पे मैं यहाँ पे वाईफाई को ऑन एंड ऑफ वगैरह कर सकता हूँ। तो ऐसे कई सारे टाइल्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं जो कि आप एक्टिवेट कर सकते हो और डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं आप सभी के। जैसा कि मैंने कहा कि भाई डॉट डॉट बहुत जगह यूज किया गया है, तो ये सेम चीज़ आपको नोटिस होती है आपके जो वॉल्यूम स्लाइडर के अंदर, जहाँ पे डॉट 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 ऐड कर दिया गया है, जो कि पहले ऐसा नहीं था। और सेम चीज़ आपको कंट्रोल सेंटर पे भी देखने को मिलेगा, जो कि इसका ब्राइटनेस स्लाइडर है। यहाँ पे भी डॉट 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 ऐड हो चुका है, जबकि जो आपका वाईफाई और ब्लूटूथ का टाइल्स है इसमें कोई भी चेंज नहीं करा गया। इतना ही नहीं, अगर आप होम पे आते हो तो यहाँ पे जो लॉन्चर है इसमें बहुत ज़्यादा चेंज आ चुका है, जहाँ पे आप देखो लॉन्चर का जो UI है वो चेंज देखने को मिलता है, ऊपर का सर्च बार है और यहाँ पे जो आपको ट्रिपल डॉट देखने को मिलता है, यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, एक कीपैड का और एक यहाँ पे सजेशन ऐप का। यानी कीपैड मतलब कीबोर्ड, बार बार कीपैड कीपैड मैं निकाल रहा हूँ उसे।
तो ये चीज़ मुझे काफ़ी सही लगा और यहाँ पे आप देखो सारे ऐप्स के जो आइकन है वो सिमिलर लग रहे हैं। तो ये देखने में तो काफ़ी अच्छा लगता है, बट सम टाइम कोई भी सिंगल एप्लीकेशन का फाइंड करना होगा ना तो इनके नाम रीड करने पड़ते हैं, क्योंकि ये सारे एक जैसे दिखाई देते हैं। तो इसमें अगर आपको दिक्कत आती है तो आप इसे नॉर्मल कलर में भी रख सकते हो, या फिर आपको अच्छा लगता है तो इसे कुछ दिन तक यूज करोगे ना तो इसके यूज टू हो जाओगे और ये भाई देखने में काफ़ी सही लगता है। जब भी कोई देखेगा तो रियली में एक बार तारीफ तो जरूर करेगा इस ई वाई और एक सिंगल टाइप के कलर की वजह से, चाहे वो व्हाइट में हो या फिर आपका ब्लैक में हो। इतना ही नहीं, अगर आप होम पे आते हो, किसी भी आइकन पे क्लिक करते हो तो उसे आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो। इसका जो प्रीव्यू जो ऑप्शंस आते हैं वो पहले स्मॉल आइकन में आते थे, लेकिन अब ये पूरा डिस्प्ले में आपको दिखाई देता है, जहाँ पे आप इसे इस तरीके से जो अरेंज है जो कर सकते हो, जो कि काफ़ी सही लगता है, और फिर से आप उसे जो बढ़ा सकते हो। तो ये सिर्फ सिर्फ सिस्टम ऐप पे नहीं, ये आपके थर्ड पार्टी ऐप पे भी काम करता है और ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। जैसे कि आप देखो मैंने बीजीएमआई के आइकन को बड़ा कर रखा है और ये सेम चीज़ आप किसी भी ऐप के ऊपर कर सकते हो, नो मैटर वो सिस्टम डिफॉल्ट है या फिर आपका थर्ड पार्टी वगैरह है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखो कि मैंने एक फोल्डर क्रिएट कर रखा है और फोल्डर के ऊपर मैंने जो यहाँ पे अलग सा लोगो लगा रखा है। ये सेम चीज़ कर सकते हो, कोई भी एक फोल्डर जो आपका है उस पर लॉन्ग प्रेस करो, तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि आपका रीनेम का, कस्टमाइजेशन का और मिनिमाइज का। तो जैसे आप कस्टमाइजेशन पे जाओगे आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा और यूनिक सा लुक आपको प्रोवाइड करेगा किसी भी फोल्डर के ऊपर, जो कि यहाँ पे खुद के जो कस्टमाइजेशन दिए गए वो आप रख सकते हो, जो कि राउंड सर्कल अलग है और उसके ऊपर आप चाहो तो कोई भी इमोजी वगैरह जो सेट कर सकते हो। और ये सिर्फ इतना ही नहीं, अगर यहाँ पे फर्स्ट इमोजी पे आते हो, यहाँ पे पूरा जो कीपैड का जो इमोजी होता है ना, यानी कीबोर्ड का, बार बार कीपैड बोल रहे हैं या क्या हो गया है, तो उसके पूरे इमोजी आपके सामने आ जाते हैं, अलग अलग स्टाइल के कुछ एक्स्ट्रा भी ऐड करे गए हैं। तो ये सारे इमोजी भी आप सेट कर सकते हो अपने फोल्डर के ऊपर, जो कि भाई देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ब्यूटीफुल लगता है। तो इस तरीके से आप किसी भी फोल्डर को अपने हिसाब से रीडिजाइन कर सकते हो। इसके बाद अगर हम अपने कैमरे के अंदर आते हैं तो कैमरे के अंदर ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ, लेकिन आप जैसे ट्रिपल लाइन पे क्लिक करते हो तो इसका जो पॉपअप आता है ना, इसमें आपको थोड़ा चेंज देखने को मिलता है, जो कि पहले थोड़े दूसरे शेप एंड डिजाइन में था और अभी थोड़े डिफरेंट शेप एंड डिजाइन में देखने को मिलता है। इसके अलावा कैमरे में ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करा गया, फिर भी यहाँ पे मुझे ये कैमरा है जो सही लगा है और मुझे लगता है कि कैमरे के अंदर कुछ और एक्स्ट्रा ऑप्शन आ जाए जैसे कि बाकी अदर कैमरे में होते हैं तो अच्छा रहेगा, बट देखते हैं आने वाले टाइम में शायद वो भी हमें देखने को मिल जाए। इसके अबाउट सेक्शन की ओर आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है पूरा का पूरा डिफरेंट सा लुक, जहाँ पे Nothing Phone का लोगो लगाया गया है और साथ साथ यहाँ पे nothing OS 2.0.2 देखने को मिलता है, जो कि एक ऑफिशियल स्टेबल अपडेट है, जिस पे टैप करते ही आपको nothing OS का है जो वर्जन देखने को मिल जाएगा और साथ साथ यहाँ पे वर्जन के ऊपर टैप करते हैं इसका अपडेटर ओपन हो जाता है। और हाँ, ये आपके एंड्रॉयड 13 पे रन कर रहा है, ना कि एंड्रॉयड 14 पे। तो मन में अगर डाउट था तो ये आपका क्लियर हो गया होगा। तो 14 आएगा, लेकिन अभी थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो nothing OS 2.0 है आपके एंड्रॉयड थर्टीन पे ही काम कर रहा है। यहाँ पे आपको अगस्त का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सेटिंग में सिस्टम में आपको वही देखने को मिल जाता है जो कि आपका है जो गेमिंग डैशबोर्ड जिसमें कोई चेंज नहीं है, जेस्चर्स वगैरह, फीडबैक वगैरह और मल्टीपल यूजर अकाउंट वगैरह जो कि सिमिलर ही दिखाई देता है। और एक्सपेरिमेंटल features भी आपको सेम देखने को मिलता है। अनदर हम यहाँ आते हैं सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऊपर, तो इसका जो यूजर इंटरफेस है Nothing Phone 1 से थोड़ा चेंज हो चुका है, जहाँ पे आपको फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और बाकी अदर आपको देखने को मिल जाता है स्क्रीन लॉक वगैरह जो कि आप यूज कर सकते हो। और ये स्टेबल अपडेट है तो यहाँ पे आपका डिवाइस इनक्रिप्टेड रहता है, तो टेंशन मत लेना, जो कि बीटा में आपको देखने को मिला था इशू वगैरह किसी किसी में। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिलता है कस्टमाइजेशन, जो कि आपको जो यहाँ पे होम स्क्रीन और लॉन्चर से रिलेटेड है, जहाँ पे आइकन पैक के अंदर यहाँ पे नथिंग आइकन जो कि मैंने कहा अलग से डालना पड़ेगा, लिंक मैं आपको दे दूंगा, वो आप यूज कर लेना। और साथ साथ यहाँ पे इसका जो डिफॉल्ट कलर वाला है जो कि आपके वॉलपेपर से कलर को पिक करता है, जिसकी वजह से आपका जो भी वॉलपेपर है वो ऐसा कलर देखने को मिलेगा। और आप डिफॉल्ट के साथ भी जा सकते हो और आपको ओरिजिनल आइकन पैक खुद की कलर चाहिए तो वो भी आप यहाँ पे रख सकते हो। और ओरिजिनल आइकन पैक में क्या होता है कि आपको एप्लीकेशन को फाइंड करने में, ओपन करने में आसानी होती है, दिक्कत नहीं आती। लेकिन आपको एक अच्छा सा लुक चाहिए तो ये जो नथिंग ओएस वाला आइकन है वो आपको पसंद आएगा। और आप यहाँ पे थर्ड पार्टी आइकन भी यूज कर सकते हो क्योंकि इसका सपोर्ट भी आपको मिलता है। साथ साथ यहाँ पे आपको जो फोर और फाइव का है जो ऑप्शन भी मिलता है, जहाँ पे रो एंड कॉलम आप कम एंड ज़्यादा कर सकते हो, जिससे आपके टाइल्स छोटे और बड़े हो जाएंगे। और आप यहाँ पे और भी ज़्यादा टाइल्स को यूज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे ऐप्स लेवल और सर्च बार को ऑफ कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। और सेम आपको वॉलपेपर एंड स्टाइल सिमिलर देखने को मिलता है, जो कि स्टॉक एंड्रॉयड का हमारा जो features है इसमें कोई चेंज नहीं किया गया। और अगर हम अपने लॉक स्क्रीन पे आते हैं तो आपको दो बड़े टाइल्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि लॉक स्क्रीन का है और लॉक स्क्रीन शॉर्टकट का है। जहाँ पे आप शॉर्टकट पे आओगे तो लेफ्ट एंड राइट वही कैमरा और टॉर्च वगैरह का ऑप्शन है, बट आप इन्हें चेंज कर सकते हो अपने वैलेट वगैरह से, या फिर आप इसे डिसेबल भी कर सकते हो नन करके। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि सबसे ज़्यादा यूज में आने वाला है लॉक स्क्रीन के ऊपर, वो है आपके लॉक स्क्रीन का विजेट सेशन, जहाँ पे आप इन्हें जैसे चाहो वैसे सेट कर सकते हो। कुछ तो मैंने यहाँ पे सेट कर रखा था, बट यहाँ पे मैं आपको क्लीन करके फिर से दिखाता हूँ, रीसेट करके कि इन्हें यूज में कैसे लाना है। जैसे ही आप यहाँ पे इन्हें ओपन करोगे तो फर्स्ट टाइम ऐसे ही ब्लैंक रहेगा। यहाँ पे कुछ आपको टाइल्स देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पे आप देखो कि एक आपको दिखाई देता है कि सेटिंग, और ये आपके टाइल्स को छोटा बड़ा और एक्सेस करने में हेल्प करने वाले हैं। तो आपको एक बड़ा टाइल्स चाहिए अपने लॉक स्क्रीन और एओडी के ऊपर, तो आप बड़े वाले को पिक करो। पिक करते ही यहाँ पे कई सारे सेटिंग आपके ओपन हो जाएंगे कि यहाँ पे आप क्या चीज़ एक्सेस करना चाहते हो। तो अपना wifi, mobile data, glyph, wallet या जो कुछ भी है पूरा सेटिंग आपके सामने है, इनमें से किसी एक को आप पिक कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे कैलकुलेटर को पिक कर लिया। अगर आपको ज़्यादा नीड रहती है तो आप उसे यहाँ पे कंट्रोल में डाल सकते हो। अब आपको एक छोटा सा टाइल चाहिए या फिर लैंडस्केप या हॉरिजॉन्टल में चाहिए तो आप उसके टाइल्स को यहाँ पे पिक कर लो। फिर उसके जो शॉर्टकट आपके सामने आ जाएंगे, वहाँ पे आप अपना वाईफाई या जो कुछ भी रखना चाहते हो वो आप रख सकते हो। वाईफाई में आपका नाम भी पता चल जाएगा किस वाईफाई से कनेक्टेड है।
अनदर आपको छोटा टाइल्स चाहिए तो आप छोटे वाले पे क्लिक कर दो, फिर से आपका जो सामने आ जाएगा, वहाँ पे आप अपना रख सकते हो सिम कार्ड वगैरह या फिर आप नेटवर्क या जो कुछ भी आपको सही लगे। तो इस तरीके से आप इन पे क्लिक करो और बाकी अदर चीज़ें जो सिलेक्ट कर सकते हो। या फिर आपको यहाँ पे क्लॉक चाहिए, वेदर चाहिए, तो उनके भी आपको टाइल्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। लेकिन हाँ, जो अगर बड़े आइकन के साइज है ना तो उसके हिसाब से आपको आइकन पैक सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आपका छोटा है तो उसके साथ छोटा ही आइकन पैक यहाँ पे एडजस्ट होगा। तो इस तरीके से आप इन्हें एक बार सेट कर लेते हो। सेट करने के बाद आप बस बैक आ जाओ और अपने लॉक स्क्रीन को चेक करो, आपको यहाँ पे सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, जहाँ से आप सिंगल क्लिक पे इन्हें एक्सेस कर सकते हो। और ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। और ये चीज़ आपको सेम आपके एओडी के ऊपर भी नज़र आ जाती है अगर आपने एओडी को ऑन कर रखा है तो। देखो मैंने यहाँ पे एओडी को ऑन कर दिया। अब आप यहाँ पे एओडी को देख सकते हो कि यहाँ पे भी आपको ये सारे टाइल्स देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे सिंगल क्लिक पे मैं इन्हें जो एक्सेस कर सकता हूँ और फिर से मैं यहाँ पे फिर से डिसेबल कर सकता हूँ। तो ये काफ़ी ज़्यादा हैंडी एंड यूजफुल फीचर्स है जो कि भाई शायद एक किसी अदर ओएस ने इस तरीके से प्रोवाइड किया है। और ये भाई एक क्रांति कह सकते हैं एंड्रॉयड या फिर स्मार्टफोन के अंदर, जो कि ओएस को इस तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है ना, ये आपके और भी चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा ईजी बना देता है। एक आते हैं तो आपको देखने को मिलता है डिस्प्ले, जहाँ पे आपको वही अडैप्टिव ब्राइटनेस वगैरह, डार्क मोड वगैरह, शेड्यूल वगैरह देखने को मिलता है। इसमें ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करा गया। और यहाँ पे स्पेस बार में आपको देखने को मिल जाता है इंटरनेट स्पीड मीटर, जो कि फर्स्ट में नहीं था और इस सेकेंड में आ चुका है, यानी nothing os 2 में आ चुका है, वन में नहीं था। तो इसकी भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी, ये आ चुका है। साथ साथ यहाँ पे आपको परसेंटेज भी देखने को मिलता है बैटरी का, और यहाँ पे आपको आइकन वगैरह भी देखने को मिल जाता है जो कि वाइब्रेट से रिलेटेड है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे शॉर्टकट एक्सेस कर सकते हो। इसके बाद आपको देखने को मिलता है साउंड का प्रोफाइल, जहाँ पे आपको मिलता है फ्लिप टू ग्लिफ, जो कि पहले से ही हमें देखने को मिला है। और यहाँ पे नीचे आपको एक वर्क प्रोफाइल देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप अपना प्रोफाइल सेट कर सकते हो ताकि उसके हिसाब से ये सारी चीज़ें जो आपके काम हो, ये भी सही ऑप्शन आपको मिलता है। अनदर आपको बैटरी के अंदर वही बैटरी शेयर देखने को मिल जाता है और ये प्रॉपर काम करता है। और यहाँ पे जो बैटरी परसेंटेज आप देख रहे हो ये भी आपको डॉट डॉट में ही नजर आता है। साथ ही साथ पूरा यूआई का जो चेंज है वो आपको देखने को मिलता है ग्लिफ यूजर इंटरफेस, यानी इंटरफेस के अंदर, जहाँ पे आप देखो पूरा का पूरा यूआई जो चेंज हो चुका है। जहाँ पे आप जो यहाँ पे वेट टाइम शेड्यूल सेट कर सकते हो, यहाँ पे असिस्टेंट के लिए भी आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो अपने ग्लिफ लाइट वगैरह को, फ्लिप टू ग्लिफ भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। और सेम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है जो कि चार्जिंग मीटर वगैरह का, जो कि पहले से था बट इसका जो यूआई है वो चेंज हुआ है। अनदर यहाँ पे कंपोजर जो कि पहले थर्ड पार्टी ऐप के रूप में DOWNLOAD होता था, नथिंग का ही है ये खुद का, लेकिन अब इसे सिस्टम के अंदर भी ऐड कर दिया गया है, तो इसे आपको स्टिल अभी भी DOWNLOAD करना पड़ेगा, बट सिस्टम के अंदर ही ये रहता है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से म्यूजिक को कंपोज कर सकते हो, उसके हिसाब से आपको ग्लिफ लाइट देखने को मिलेगा एनिमेट करता हुआ, और ये चीज़ काफ़ी सही है। लेकिन आप यहाँ पे फाइंड कर रहे हो कि भाई nothing OS 2.0 के अंदर यहाँ पे उबेर और बाकी अदर चीज़ों का ऑप्शन दिया गया था, तो वन में आया या नहीं, तो जी नहीं, क्योंकि वहाँ पे आपको Nothing Phone 2 में ग्लिफ के अलग अलग कट देखने को मिलते हैं, जबकि यहाँ पे सिंगल ग्लिफ लाइट आपको देखने को मिलता है।
तो उसे इसमें ऐड कर पाना पॉसिबल नहीं है, जिसकी वजह से आपको जो उबेर वगैरह का ट्रैकिंग है ना, वो चीज़ आपको यहाँ पे मिसिंग देखने को मिलता है, जो कि स्पेशली Nothing Phone 2 में ही है। नंतर यहाँ पे आपको ग्लिफ के लाइट के ब्राइटनेस को लो एंड हाई करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आप स्लाइडर को टैप करके इस तरीके से कम या मीडियम या फिर आप इसे फुल पे रख सकते हो। बाकी यहाँ पे नोटिफिकेशन और रिंग के जो लाइटनिंग वगैरह सेटिंग थे वो आपको देखने को मिलते हैं। अनदर आता है वही सेम नोटिफिकेशन एरिया और ऐप्स एरिया, जहाँ पे आपको काफ़ी काम की चीज़ें मिलती है जो कि पहले नहीं था, अब ऐड हो चुका है। जैसे कि आपको यहाँ पे मिलता है ऐप्स लॉक, जहाँ पे आप किसी भी ऐप्स को लॉक कर सकते हो और अपने किसी भी एप्लीकेशन को जो आप किसी और से छुपा के रखना चाहते हो, किसी को नहीं चाहते कि एक्सेस करे, वो आप यहाँ पे लॉक कर सकते हो। तो किसी भी एप्लीकेशन को लॉक करो, ये परफेक्ट काम करता है। जैसे कि अभी मैंने यहाँ पे एक्वा बैटरी का जो लॉक में डाल रखा है, तो यहाँ पे अगर मैं इसे ओपन करता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लोन भी बना रखा है साथ साथ, तो आप देख सकते हो फिंगरप्रिंट का लुक कैसे आपको देखने को मिल रहा है। और जैसे मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट डालूंगा ये खुल जाएगा, या फिर आप इसे जो पिन के हेल्प से भी ये जो अनलॉक कर सकते हो। तो ये काफ़ी सही लगा। अनदर यहाँ पे क्लोन ऐप, और ये भाई मेरा रियली में दिल जीत लिया है, क्योंकि मी वाई में मैंने फर्स्ट टाइम देखा था जहाँ पे सिस्टम में किसी भी एप्लीकेशन को आप क्लोन कर सकते हो। उसके बाद मैंने सैमसंग यूज़ किया, रियलमी, ऑक्सीजन ओएस वगैरह, उनमें कुछ रिकमेंडेड ही ऐप आते थे जिससे हम क्लोन कर पाते थे और बाकी का अदर ऑप्शन नहीं रहता था। बट नथिंग ओएस में सेम देखने को मिलता है कि आप किसी भी सिस्टम के थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को जो आपने अलग से डाला है उसे क्लोन कर सकते हो और यूज कर सकते हो। और ये मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा है, जो कि आपको किसी भी ऐप्स को क्लोनिंग करने में एक्सेस देता है और ये बहुत सारे लोगों के लिए काफ़ी काम आने वाला है। ऐसे हालांकि मैं इसे यूज नहीं करता हूँ, लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल फीचर है। तो आप बताना कि आप किस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को क्लोन करना चाहोगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट features थे जो कि हमें मिसिंग देखने को मिले थे Nothing Phone 1 के अंदर। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो नेटवर्क, और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कनेक्टेड डिवाइस का, तो अनदर फिर से टाइल्स वगैरह, जहाँ से आप इन सभी सेटिंग को एक्सेस है जो कर सकते हो। तो टोटल Nothing OS 2.0.2 के अंदर यही सारे features मिल जाते हैं जो कि मुझे रियली में काफ़ी अच्छे लगे। और देखते हैं कि लॉन्ग यूजेज पे और कुछ क्या निकल के आता है, तो लॉन्ग टर्म का भी मैं आपको वीडियो दे दूंगा। लेकिन रही बात अभी अपडेट करने के बाद इसका परफॉर्मेंस हमें कैसा देखने को मिलता है, साथ साथ इसका जो डायलर है ना, इसका जो यूआई है वो चेंज हो चुका है। तो अगर आप किसी भी नंबर पे डायल करते हो तो यहाँ पे जो आपको डायलर का यूआई देखने को मिलता है ये थोड़ा अलग रहता है। ऐसे कि ये गूगल का ही डायलर का यूआई है, वही इसका खुद का नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा डिफरेंस का यूआई है बाकी अदर डायलर से, तो अच्छा लगता है, बट वही अनाउंसमेंट स्टिल देखने को मिलता है। तो अगर नथिंग ओएस अपना खुद का डायलर लेके आया जो कि विदाउट अनाउंसमेंट वाला होगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा और शायद ये आगे होने वाले टाइम में भी पॉसिबल हो जाए। मैं यहाँ पे आपको थोड़ा परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट दिखा देता हूँ कि क्या कुछ हमें देखने को मिलता है और बैटरी ड्रॉप कितना हुआ है फुल नाइट के अंदर। तो आते हैं सिंपल गैलरी के ऊपर, जहाँ पे मैंने सब कुछ टेस्ट करके रख रखा है आप सभी के लिए। तो नथिंग ओएस का यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको चेंज लोगो दिखा देता हूँ, जो कि बहुत कुछ देखने को मिल जाता है और ये सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे ऑलरेडी शो कर दी है।
तो आप चाहो तो वीडियो रोक के इसे जो रीड कर सकते हो थोड़ा सा जूम वगैरह करके। अदरवाइज मैंने सब कुछ तो यहाँ पे शो कर ही दिया है। और यहाँ पे आप देखो ये है अनट्रू स्कोर जो कि मैंने यहाँ पे वर्जन टेन पॉइंट जीरो यूज किया है और यहाँ पे 57 का स्कोर गया है जो कि काफ़ी अच्छा है। बट जो बीटा वर्जन था ना उसका 60 का स्कोर था, तो थोड़ा सा कम है, बट ये पता है ना आपको थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, बट एक काफ़ी अच्छा रिजल्ट मुझे देखने को मिला। अनदर आप यहाँ पे देखो सीपीयू टोटल भाई रियली में यहाँ पे काफ़ी अच्छा गया है जो कि तीन लाख उनचालीस हज़ार मैक्स है और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख सत्रह हज़ार है, जो कि एक वन ऑफ द स्कोर में कहूँ बेस्ट सीपीयू टोटल का देखने को मिला। और इस सेम रिजल्ट भाई हमें सम टाइम स्नैपड्रैगन 870 पे देखने को मिलता है, यानी ये भाई उसे टक्कर दे रहा है रिजल्ट के मामले में और ये काफ़ी बेहतरीन लगा। और लास्ट टाइम एक और Nothing Phone 1 का अपडेट आया था, उसमें भी सेम अपडेट देखने को मिला था सीपीयू टोटल में, और ये चीज़ यहाँ पे भी देखने को मिले, यानी वो सिर्फ ऑप्टिमाइज नहीं है, यहाँ पे बैलेंस भी करा गया है जहाँ पे आपको एक बूस्टेड रिजल्ट देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप देखो कि मैंने फिर से यहाँ पे अनटू रन किया, सिमिलर रिजल्ट आया है, कोई ज़्यादा चेंज नहीं है। इसके बाद यहाँ पे जो गीकबेंच है ना, ये तो भाई रियली में छप्पर फाड़ one of the best score है, जो कि ऐसा लग रहा है मुझे कि मैंने भाई इसे रन किया है अपने 820 के अंदर, जबकि एक्चुअली में ये Nothing OS 2.0 के Nothing Phone 1 का स्कोर है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग भी मुझे लगा है। वहीं पे बैटरी ड्रॉप की बात करें तो आप देखो सेवेंटी परसेंट चार्ज है, सिम कार्ड डाला हुआ है, और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो आता है 68, यानी फुल नाइट में 2% का बैटरी ड्रॉप हुआ है। और यहाँ पे जो हमारा स्टैंड बाई टाइमिंग था वो है यहाँ पे six hours fifty five minute, यानी सेवन आवर्स का स्टैंड बाई टाइमिंग है। और इसमें ओनली ऑन यहाँ पे 2% के बैटरी ड्रॉप है सिम कार्ड के होने के बावजूद भी, लेकिन हाँ फोर जी का नेटवर्क था, ये मैं कहूँगा कि सही है। इसके बाद मैंने थोड़ा बहुत कैमरा भी चेक किया है, तो कैमरा की क्वालिटी भी मुझे ओवरऑल सही लगी है, बट देखते हैं लॉन्ग यूजेज पे कैमरा चेक करके कि कुछ इंप्रूवमेंट आया है या फिर सेम टू या फिर सेम टू सेम वैसा ही देखने को मिलता है। तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि जो Nothing OS 2.0.2 है आपको कैसा लगा और ये कितना आपके काम आने वाला है और इसके सबसे बेस्ट features आपको कौन से लगे। और वीडियो अच्छा लगा है सब कुछ मैंने क्योंकि यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, तो लाइक करके प्लीज़ यार शेयर कर देना और अपना ओपिनियन जरूर बताना कमेंट बॉक्स में, क्योंकि ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है और बाकी जो व्यूअर हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.